Hello guys, welcome back to my channel kitchen Gunjan की। और आज मैं बनाने वाली हूँ सूजी का इतना टेस्टी हेल्दी नाश्ता कि आपको बहुत पसंद आएगा ये, और आपके बच्चे भी बहुत इसको एंजॉय करके खाएंगे। उनको भी आप लंच में दे सकते हो और जल्दी भी बनता है ये। तो मैं इसको बनाऊंगी दो तरह से, आप देख सकते हो, एक अप्पे मेकर में और एक स्टीम देके। आपको जो भी तरीका अच्छा लगे आप उसी तरीके से बना सकते हो इसको। तो इसको बनाना शुरू करते हैं। मैंने ली है यहाँ पे एक कटोरी सूजी, बारीक वाली सूजी है ये। अब एक कढ़ाई में रख दूंगी मैं पानी, दो ग्लास के करीब पानी लेना है। इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा तेल, यानी कि एक चम्मच ही तेल डाला है मैंने इसमें, और डाल देंगे धनिया पत्ता, हरा धनिया डाल दिया है, चिली फ्लेक्स डाल देंगे इसमें और डाल देंगे नमक। कोई और मसाला भी आपको ऐड करना है तो वो भी कर सकते हो आप। साथ में डाल दी है मैंने सूजी, एक कप सूजी डाल दी है मैंने इसमें, और इसका एक डो तैयार करेंगे हम इसी तरह से चला चला के। हमें कंटिन्यू चलाना है वरना इसमें लम्स आ जाएंगे, यानी कि गुठलियाँ बन जाएंगी इस आटे की। तो इसी तरह से हमें कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि अच्छा सा सॉफ्ट डो बन जाए इसका। अब मैंने गैस बंद कर दी है। इसको इसी तरह से ठंडा करेंगे थोड़ा सा और इसको एक बोल में निकाल लेंगे। इस तरह से मैं निकाल रही हूँ, ये देख सकते हो आप। अगर आप इसको ज़्यादा टाइट कर दोगे तो बहुत ज़्यादा डो टाइट हो जाएगा, जिससे ये बिखरने लगेगा, तो सॉफ्ट लोई जो हम बनाएंगे वो नहीं बन पाएगी। तो इसी तरह का रखना है आपको, क्योंकि ठंडा होने के बाद और टाइट होगा थोड़ा सा। हाथों पे हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसको सेट कर लेंगे हाथों से, क्योंकि इसको थोड़ा सॉफ्ट करना है तभी हमारी रोटी बनके तैयार होगी, यानी कि पेड़े जैसा। तो इसी तरह से मैंने इसको कर लिया है, ढक के रख दिया है। कढ़ाई में डाला है ऑयल, इसमें डाल देंगे जीरा, साथ में डाल देंगे प्याज। प्याज को अच्छे से भून लेंगे। अब मैं डाल दूंगी इसमें टमाटर। अब डाल देंगे इसमें हरी मटर। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। साथ में डालेंगे थोड़े से मसाले, यानी कि लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और नमक। बस इतने ही मसाले डाले हैं मैंने इसमें, कोई गरम मसाला वगैरह नहीं ऐड करना है। आप चाहें तो कर सकते हो, लेकिन मैंने नहीं किया है। अब डाल दूंगी मैं इसमें बॉयल आलू, जिनको मैंने कद्दूकस कर लिया था। तीन आलू हैं ये, और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, साथ में मिक्स कर लेंगे इसको।
ये देख सकते हो, मैंने डाला है यहाँ पे आमचूर पाउडर एक चम्मच। अब डाल देंगे इसमें हरा धनिया। आप यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हो अच्छा टेस्ट आएगा। आप देख सकते हो बन के तैयार हो गई है। बस अब मैं इसको निकाल लूँगी एक बोल में और इसको भी ठंडा करेंगे हम। ये देख सकते हो और बहुत जल्दी बनता है ये नाश्ता। ये देख सकते हो ये बनके तैयार हो गया। अब मैं बना लूँगी इसकी बॉल्स। इसकी बॉल्स हमें छोटी छोटी ही रखनी है ताकि हमें बहुत ज़्यादा जब हम लोई बेलें या फिर उसको थोड़ी सी इसकी पूड़ी जैसा बनाएँ तो बहुत मोटी नहीं करनी है, ये बॉल्स बड़ी नहीं बनानी, छोटी ही बनानी है। तो आप देख सकते हो बॉल बन के तैयार हो गई हैं। अब हल्का सा हाथों में ऑयल लगाएँगे। अब जो मैंने आटा लगाया था यानी कि सूजी का डो बना के तैयार किया है वो एकदम सॉफ्ट है और इसकी एक लोई बनाएँगे यानी कि पेड़ा बनाएँगे। अच्छे से पेड़ा बना लेंगे इसका। और जैसे हम एक कचौड़ी में फीलिंग करते हैं सेम उसी तरह से हमें इसको हाथों से करना है, बेलना है, यानी कि हाथों से सेट करना है एक पूड़ी की तरह से फॉर्म में लेके आना है। अभी आप देख सकते हो मैंने बहुत मोटा नहीं बेला इसको, यानी कि हाथों से बहुत मोटा नहीं करना इसको, पतला ही रहने देना है, वरना तो बहुत अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। और इसके अंदर फीलिंग डाल देंगे इसकी और बस इसको शेप दे देंगे। आप किसी भी शेप में बना सकते हो। मैंने यहाँ पे इसको एक लड्डू की शेप दी है, जिस तरह का हमारा लड्डू होता है, क्योंकि जो अप्पा अप्पे मेकर है उसका साइज़ यही है, तो इसी तरह से मैंने अप्पे मेकर के लिए इसको एक साइज इसको ये शेप दी है। और जब मैं इसको स्टीम करूँगी तो मैं एक अलग शेप दे दूँगी इस तरह की। ये देख सकते हो मैंने अप्पे मेकर के लिए और स्टीम के लिए अलग अलग शेप में इनको तैयार कर लिया है। ये देख सकते हो आप, अप्पे मेकर में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आया है, आप इसको ज़रूर से ट्राई कर सकते हो। अगर आप इसमें आप देख सकते हो मैंने अप्पे मेकर में हल्का सा ऑयल लगाया है। बहुत कम तेल में टेस्टी नाश्ता आपको तैयार हो जाएगा। अब इसको रख देंगे इस तरह से, ये देख सकते हो। अब बस इसको ऊपर से हल्का सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे, ऑयल को बहुत हल्का हल्का, ताकि इसकी क्रंचीनेस आए और आपको फ्राई भी ना करना पड़े ज़्यादा।
अब इसकी लिड लगा देंगे हम और इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से कुक होने देंगे। मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें पानी डाल दिया है, ऊपर से छन्नी रख दी है। छन्नी पे हम ऑयल स्प्रेड करेंगे अच्छी तरह से, ताकि जब हम सूजी का अपना नाश्ता इस पर रखें तो वो चिपके ना, इसीलिए हमें इस पर ऑयल लगाना है। अब मैं इसको रख दूँगी। आप देख सकते हो दोनों की शेप चेंज है और इनको जब आप खाएँगे तो दोनों का टेस्ट भी थोड़ा अलग हो जाएगा। अप्पे मेकर में थोड़ी सी आप चेक कर लीजिए, देखो अब कैसा निकलता है ये, क्योंकि इसमें क्रंचीनेस आ जाएगी और आप देख सकते हो आसानी से बन भी रहा है, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसको बनाने में और बहुत सॉफ्ट भी है ये। आप इसको ज़रूर से ट्राई करो, आपको बहुत अच्छा लगेगा इसको। ये देख सकते हो कितना सॉफ्ट है। अब इसको अच्छे से और कुक होने देंगे, दो मिनट तक ये आराम से कुक होगा और आप देख सकते हो ये कितना अच्छा इसमें कलर आ गया है। इसी तरह से हमें और भी अच्छे से कुक कर लेना है ये। बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ है ये, आप देख सकते हो। पलट देंगे इनको एक एक बार ताकि ये अच्छे से और हो जाए। मैंने बाकी भी इसी के अंदर सेट कर दिए हैं, इनको भी चेक कर लेते हैं एक बार। ये पूरी तरह से बन गए हैं, इनको हो गया है सात से आठ मिनट और ये बिल्कुल परफेक्टली डन हो गए हैं क्योंकि इनके ऊपर एक अच्छी सी लेयर आ गई है। गैस को मैं बंद कर दूँगी, ये देख सकते हो गैस मैंने बंद कर दी है और यहाँ पे देख सकते हो इनको भी हम निकाल लेंगे। चेक कर लेते हैं एक बार, बहुत सॉफ्ट है और बिल्कुल बन के तैयार हो गए हैं। ये देख सकते हो आसानी से निकल भी जाते हैं ये और टेस्ट भी बहुत बढ़िया है इनका। तो आपको जिस भी तरीके से अच्छा लगे आप उस तरीके से बनाइए। देख सकते हो उंगली से मैं बता रही हूँ आपको कितना सॉफ्ट है ये, कहीं से फीलिंग इसकी निकली नहीं है। अब इनको भी हम निकाल लेंगे। गैस हमने बंद कर दी थी, थोड़ा सा इनको हम ठंडा होने देंगे तब निकालेंगे, वरना तो ये चिपके हुए होंगे तो निकलेंगे नहीं। थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे तभी आसानी से निकल जाएँगे। अभी भी काफ़ी गर्म है लेकिन हम एकदम से नहीं निकालेंगे। ये देख सकते हो कितने बढ़िया से बन गए हैं ये। अब मैं हल्का सा ऑयल डालूँगी एक कढ़ाई में। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको करना है तो कीजिए, वरना इसको अवॉइड कर सकते हो पूरी तरह से। लेकिन इससे एक लेयर आ जाएगी, क्रंचीनेस आ जाएगी उसमें। हल्का सा मैंने राई का तड़का मारा है इसमें, धनिया पत्ता डाल दिया है, हल्की सी लाल मिर्च डाल देंगे। अब इनको हम हल्के से हल्के सेक लेंगे, बहुत हल्का हल्का सा, बस इस पर मसाला चिपक जाए तो टेस्ट अच्छा आएगा। राई का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आया है। बस इनको अच्छे से सेक लेंगे।
ये देख सकते हो आप। बहुत हल्के हाथ से हमें इनको पलटना है क्योंकि बहुत सॉफ्ट है। और जो हमारा फ्लेम होना चाहिए गैस का, बिल्कुल मीडियम होना चाहिए ताकि बहुत ज़्यादा स्लो नहीं होना चाहिए, बिल्कुल वरना ये चिपक जाएँगी। अगर जो आपका नीचे का तवा गर्म नहीं हुआ तो ये चिपके, चिपक जाएँगे। इसीलिए बस इस तरह से इसको चला देना है और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। गैस को कर देंगे बंद, ये तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। मैं आप एक इसको चेक करके भी दिखाती हूँ कि ये किस तरह का दिख रहा है, अंदर से स्टफिंग कैसी हुई है इसकी। और बहुत सॉफ्ट है, बहुत टेस्टी है खाने में। ये देख सकते हो आप कितना अच्छा लग रहा है। तो आप इसको ज़रूर से ट्राई करें। अब कर लेते हैं हम अपनी प्लेटिंग। तो मैंने आपको दो तरीके से इसको बनाना बताया है, आपको जो भी अच्छा लगे आप ज़रूर से ट्राई करें। प्लेटिंग हो गई है और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आया है। आप इसको सर्व कर सकते हो किसी भी चटनी के साथ में, सॉस के साथ में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको आगे की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं ऐसे ही अच्छी अच्छी नई नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।